अमरेकुम क्लास एट आज मैं आप लोंके साथ exercise 6.1 question number 1 जिसमें हमने scale find करना है question number 1 का part number 3 है 509 इसका हमने scale find करना है वो भी इस formula से A plus B का square तो पहले हम इस question को इस formula की form में लिखेंगे यानिके एक value हमारे पास A और दूसरी B होनी चाहिए यहांपे तो सिर्फ A की value है ना तो हमने इसको 500 प्लस 9 की form में लिखा यानिके इस formula की form में आगया एक हमारे पास value A है और दूसरी B है तो A plus B जब इसका whole का square open करते हैं A square plus B square plus 2 AB A square क्या है 500 and B square क्या है 9 500 का square plus 9 का square plus 2 into 500 और 9 500 को जब 500 से multiply करेंगे तो यह 4 0 आएंगे और 25 आएगा यानिके इन 0 को हम add कर लेते होते हैं और 5 25 आगया अगर इस तरह multiply करें 5 500 को 500 से तो भी ठीक है तो भी यही answer आएगा सैक्ड़ा हजार दसजार लाग दो लाग पचास हजार 2,50,000 और 9 9 का square जब open किया तो 9 को multiply करना पड़ेगा 9 से 99 times 81 plus 2 को 500 से और फिर 9 से उसके answer को multiply करने से यह answer 9,000 अब इन तीनों को plus कर लेना है plus करने से हमारे पास जो answer आया है वाय आई टू लाग सेक्डा हजार दसजार लाग दो लाग 69,081 तो यहां पर मेरा आज के लैक्चर होता है खत्म अगर आप मेरे चैनल पर नू है तो चैनल को सबस्क्राइब कर लें वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शियर करें मिलते हैं एक्स वीडियो में